Press the bell icon on the YouTube app and never.
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है India is Bharat पे। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक इंटरेस्टिंग और एक बहुत ही दमदार वीडियो लेकर आए जिसमें आप देखेंगे Bharat की बेटी और सुप्रीम कोर्ट की दबंग वकील नाज़िया इलाही खान जी का दमदार और बेबाक इंटरव्यू, जिसमें वो बात करेंगी Lawrence Bishnoi की और वो इंटरव्यू देंगी pakistan के मशहूर यूट्यूबर और पत्रकार Sohaib Chaudhary को। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा, तो इसे अंत तक देखें और चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लेटेस्ट नॉलेजेबल और दमदार वीडियोस लाते रहें। तो चलिए पहले ये वीडियो देखते हैं और अंत में इसके बारे में बात करेंगे। जय हिंद, जय Bharat.
आज की इस प्रोग्राम में नाज़िया इलाही खान हमारे साथ मौजूद हैं। दो तीन टॉपिक्स के ऊपर डिस्कशन करेंगे। एक अच्छी खबर भी है India को लेके, उसके ऊपर भी बात करेंगे। Lawrence Bishnoi के हवाले से बात करेंगे कि जिस तरीके से अभी खबर आ रही है कि उन्हें एनिमल प्रोटेक्शन कमेटी का हेड जो है वो मुकर्रर किया गया है, इलेक्ट किया गया है, इसके ऊपर भी बात करेंगे। साथ ही साथ बांग्लादेश से खबर आ रही है कि अगर बांग्लादेश ने इलेक्ट्रिसिटी चार्जेस ना पे किए बांग्ला India को, अडानी ग्रुप को, तो शायद बिजली काट दी जाएगी। अस्सलाम वालेकुम नाज़िया जी, कैसी हैं आप?
वंदे मातरम, Bharat माता की जय, जय जगन्नाथ, हर हर महादेव, वालेकुम अस्सलाम। बहुत अच्छी हूँ।
ठीक है नाज़िया जी, सबसे पहले तो यही बात करेंगे, क्या समझती हैं कि एक जेल में बैठा इंसान पूरे India के जो एनिमल प्रोटेक्शन कमेटी है उसका हेड इलेक्ट होता है, सिलेक्ट नहीं, इलेक्शन होते हैं और उसके ऊपर जाहिर बात है उसका नाम आता है और इलेक्ट होता है, क्या कहना चाहेंगे इसके ऊपर?
शोएब, जब जेल में बैठे बलात्कारियों को वेलफेयर ये बोल करके रेमिशन ग्राउंड पर बेल करवाता है कि उनका व्यवहार जेल के अंदर अच्छा है। मुझे याद है कि साउथ में हमारे Bharat के साउथ जो है उसमें एक बलात्कारी को बेल इसलिए मिला था क्योंकि वो जेल के अंदर नमाज पढ़ता था। तो जब बलात्कारियों के साथ ऐसे खूबसूरत सुलूक जेल करता है तो मुझे ऐसा लगता है कि Lawrence Bishnoi is a gangster, he is not a he is not a terrorist, he is not a rapist. तो I really thankful Lawrence Bishnoi कि Lawrence Bishnoi की वजह से हमारे Bharat के एनिमल प्रोटेक्शन डिपार्टमेंट को और एनिमल प्रोटेक्शन के जो मंत्रालय आता है उसकी आंखें खुली हैं और Lawrence Bishnoi को वहां उसका एक इलेक्ट करके एक चीफ बनाने की कोशिश की जा रही है। मुझे लगता है कि अब कहीं ना कहीं मुहर्रम में घोड़ों पर चाबुक बरसाना और खंजर बरसाना कम होगा, बकरीद में जो मुसलमानों का त्यौहार होता है उसमें जानवरों का काटना कम होगा, और जिस हिसाब से बाकी हमारे जो एनिमल्स हैं उनको जो ढेला और पत्थर मारते हैं एक खास मजहब वाली गलियों में, वो भी कम किया जाएगा। मुझे ऐसा लगता है कि ऐसा कुछ होगा, क्योंकि हमारे हमारी जो अपब्रिंगिंग है, हमारी जो परवरिश है, उसमें हम क्या करते हैं कि हम बाहर में रोज, अब अभी मैं आप आज अभी अर्ली मॉर्निंग हो रहा है, मैं जब उठी हूँ तो मैं ब्रश करने से पहले अपने बालकनी में मैंने पानी रखा है ताकि जो भी कबूतर है, कौआ है, या जो भी पशु पक्षी है वो आ करके उस पानी को पिए।
जी। ऐसे ही है।
अब मेरा काम क्या होगा कि मैं अपनी मेड को बोल करके जाऊंगी कि दोपहर में जैसे ही गर्म चावल बनेगा, मेरे ऑफिस में भेजने से पहले वो प्याले में रख करके बाहर रखा जाएगा।
हम्म हम्म।
तो हमारा ये अपब्रिंगिंग है, हमारी ये परवरिश है। लेकिन पता नहीं ये मजहब वालों की कैसी परवरिश है कि ढेला, पत्थर, चाबुक, ये सारी चीजें बेजुबान जानवर पर भी वो चला देते हैं। So thanks to Lawrence Bishnoi.
Nazia जी, इस पे देखे ना, मैं एक चीज ये भी कहना चाहूंगा, अगर किसी खास मजहब की बिलोंग की ऐसे की बात की जाए कि भाई वो लोग ऐसा करते हैं, तो आपको नहीं लगता कि भाई आप अगर आप आपके मजहब की बात करें, मेरे मजहब की बात करें, आप भी तो मुसलमान हैं, तो आपने खुद कितनी दफा बोला कि सुबह उठ के सबसे पहले मैं पानी, जो चिड़िया परिंदे जो भी आपको नजर आते हैं आपके बालकनी में, उन्हें पानी देती हैं, उनके लिए पानी रखती हैं, चावल रखती हैं। तो इसका मतलब है आप जिस आप भी तो एक मजहब से बिलोंग करती हैं ना। तो ये डिपेंड करता है कि आपकी परवरिश कैसी है, आप किस मतलब फैमिली बैकग्राउंड या आपके आपके इर्द गिर्द के लोग कैसे हैं, ये उन चीजों पे डिपेंड करता है। आप मेरी बात से एग्री करते हैं?
नहीं, मैंने शोएब शोएब मैंने मैंने मैं मैंने अपनी जिंदगी मैंने अपनी जिंदगी मुसलमान गलियों में और पाड़े और मोहल्ले में नहीं बिताई है।
क्योंकि आप भी तो जी
मैं जिस अपार्टमेंट में रहती हूँ, मैं उसमें एक भी मुसलमान नहीं है।
ठीक है। हम्म,
तो जैसा देश वैसा भेस होता है। हम जितने सिविलाइज्ड सभ्यता और संस्कारी लोगों के बीच में रहते हैं, हम उतने ही सभ्यता और संस्कारी बन बनते भी हैं, क्योंकि हम उनसे बहुत सारी चीजें अडेप्ट करते हैं, हम उनसे बहुत सारी चीजें सीखते हैं। अब मैं भी अगर <clears throat> मुसलमान एक खास मजहब वाले पाड़े मोहल्ले में रहती तो शायद मैं और मेरा बेटा भी स्ट्रीट डॉग को पत्थर मार रहा होता और कौवे को ऐसे उसको पीछे से पकड़ रहा होता।
बिल्कुल।
तो आपने Bharat में मुसल, एक खास मजहब वाले पाड़ा और मोहल्ले को आपने बहुत गौर से देखा नहीं है कि वहां पर किस तरीके से एक बेहूदगी और बदतमीजी जो है वो सिर्फ महिलाओं के साथ या दूसरे धर्मों के साथ वालों के साथ या मंदिरों के साथ नहीं, बल्कि बेजुबान जानवर पशु पक्षियों के साथ भी वो लोग करते हैं।
ठीक है, एक और चीज, एक आपके मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं, पंजाब से बिलोंग करते हैं, इंडियन पंजाब से बिलोंग करते हैं, उनकी स्टेटमेंट है, वो ये कहते नजर आ रहे हैं कि भाई Lawrence Bishnoi की वजह से जानवर तो शायद महफूज हो जाएंगे, एनिमल शायद महफूज हो जाएंगे, लेकिन पंजाब में एक पूरा दहशत है, पंजाब के जो इंसान है, मतलब जो अ, पंजाब के लोग हैं वो परेशान नजर आ रहे हैं। एनिमल महफूज हो जाएंगे लेकिन लोग परेशान नजर आएंगे जी, वो सलमान खान को धमकी देते नजर आ रहे हैं, सलमान खान के फादर को धमकी देते नजर आ रहे हैं। इसके ऊपर आपकी क्या ओपिनियन होगी?
शोएब, मैं सबसे पहले ये कहना चाहूंगी कि डरेगा वो Lawrence Bishnoi से जिसने कुछ गलत किया होगा। अदरवाइज जो व्यक्ति बहुत खूबसूरत विचारधारा वाले वाला होगा, संविधान मानने वाला होगा, हर धर्मों का रिस्पेक्ट करने वाला होगा, वो तो नहीं डरेगा। मैं तो नहीं डर रही। और ऐसे करोड़ों करोड़ों करोड़ लोग हैं इस Bharat में जो बिल्कुल भी नहीं डर रहे हैं। दो चार लोग हैं जो बहुत ज्यादा डर रहे हैं, तो इसका मतलब ये साबित होता है कि उन्होंने जरूर कुछ ना कुछ गलत किया है, इसलिए उनको डर हो रहा है। अब अब दूसरी बात आती है कि Lawrence Bishnoi पर उसको गैंगस्टर बोलना या या जिस हिसाब से खास मजहब वाले उसको जिहादी साबित करने की कोशिश कर रहे हैं, उसको वो वो बोलना, जैसे गोडसे को उन्होंने जिहादी साबित करने की कोशिश की थी, हालांकि वो मर्डरर था गोडसे, वो जिहादी बिल्कुल भी नहीं था। याकूब मेमन जिहादी था, यासिन मलिक जिहादी है, उस अजमल कसब जिहादी था, अफजल गुरु जिहादी था, मुस्कान जो है वो जिहादी थी। तो आ, मुझे लगता है कि एक खास मजहब वालों को जबरदस्ती किसी एक समुदाय को टारगेट करने की आदत हो गई। अब देखिए, Lawrence Bishnoi ने थोड़ी सी बात सलमान खान के लिए क्या बोल दी कि उसके पीछे बहुत सारे लोग पड़ गए कि उसको बस अब एकदम से हमको जिहादी साबित कर देना है। अभी देखिए, कल की खबर है कि एक 24 साल की फातिमा खान ने, 24 साल की फातिमा खान ने हिजाब पहन करके जिहादी बनने का पूरा इंतजाम कर दिया और उसने उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री आदरणीय योगी आदित्यनाथ को मर्डर की धमकी दी है और कहा है कि पिछले दस दस दिन में अगर आदरणीय योगी योगी आदित्यनाथ जी अपने सीएम पद से रिजाइन नहीं करते हैं तो उनकी उनका मर्डर वो वैसे ही करेगी जैसे बाबा सिद्दीकी का हुआ था।
ठीक हो गया।
अब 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 मैं फातिमा खान के बारे में आपको इसलिए बता रही हूँ क्योंकि हमारे Bharat ने ये कोई नई हिजाबन और जिहादन नहीं देखा है। जैसे मुस्कान, मुस्कान जो है वो साड़ी पहन करके कजरारे नैना पर नाचती थी, अपने वो जीन्स पहनती थी, वो बैकलेस टॉप पहनती थी, और अचानक से अलकायदा ने और और कुछ ऐसे हमारे आ, आ, विपक्षी दल हैं, पॉलिटिकल पार्टीज हैं, जिन्होंने उनको भर करके पैसा दिया और पैसा देने के बाद वो हिजाब पहन ली और नारे तकबीर का उन्होंने नारा लगाया और उसके बाद कुछ दिनों के बाद पता चला कि वो अलकायदा के चीफ की वो प्रोस्टिट्यूट और कॉन्क्यूबाइन है, अलकायदा के चीफ की। कुछ दिन के बाद पता चला।
ठीक है। अब जो मेरे साथ थोड़ा सा देखने वाले ये कमेंट बॉक्स में बताइएगा, जो थोड़ा सा मैंने फिर मुस्कान के हवाले से बाद में जो मैंने खबर देखी थी, अब सच्ची है या झूठी है देखने वाले बताइएगा कि मुस्कान वही लड़की जो अल्लाह अकबर गर्ल के नाम से वायरल हुई, pakistan India पूरी दुनिया जहां पे भी मतलब देखे गए और सुना गया, उसने तो कुछ टाइम बाद ये खबर आई थी कि भाई आपके जहां पे भी जहां जिस सिटी से या जिस एरिया से बिलोंग करती है वहां के बोर्ड को, वहां के एग्जामिनेशन को उसने टॉप किया था।
तो उसी तरीके से
मतलब मैंने तो ये खबर सुनी है, अब ये ठीक है या गलत है ये देखने वाले बताइएगा कमेंट बॉक्स में, या नाजिया जी अगर आप कोई।
मेरी बात ये है कि शोएब, मैं बताती हूँ ना आपको कि जो लड़की जब अलकायदा के चीफ का राज खुला तो वो लड़की तो दोबारा Bharat आई नहीं।
हम्म, ठीक है, जब मैंने लेकिन ये ठीक है,
तो उसने टॉप कहाँ से कर दिया? तो उसने टॉप कहाँ से कर दिया? हाँ, जो लड़कियां उसके साथ हिजाब में, हिजाब के आंदोलन में थी, उनमें से कई लड़कियों ने अच्छे रिजल्ट किए हैं, मैं उसको एक्सेप्ट करती हूँ।
ठीक है,
उन्होंने शिक्षा को महत्व दिया, उन्होंने शिक्षा को वैल्यू दिया।
हम्म,
अदरवाइज जब तक मुस्कान यहाँ पर जिहादियों का काम कर रही थी, तब तक तो वो हमारी मुसलमान बेटियों को एग्जामिनेशन हॉल में एंटर ही नहीं करने दे रही थी। उसका तो एक ही कहना था कि पहले आप हिजाब जो है वो वो एकदम से परमानेंट इम्प्लीमेंट करो कि हाँ हिजाब हम पहनेंगे ही और क्लासरूम के अंदर पहनेंगे।
ठीक है,
जब जब जैसे ही अलकायदा का हिजाब खुल गया उसका, और वो अलकायदा के चीफ की वो कॉन्क्यूबाइन पता चली, तब वो तो भाग गई, वो तो दोबारा कभी नहीं आई Bharat में।
हम्म,
अब तो Bharat की पुलिस उसको ढूंढ रही है, Bharat की सुरक्षा एजेंसी उसको ढूंढ रही है भाई, वो तो लापता है।
ठीक है, अब ठीक है, लेकिन मैंने ये खबर पढ़ी थी तो आ, देखने वाले इसमें मुझे।
दोस्तों आशा करता हूं कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और हमेशा की तरह नाज़िया इलाही खान जी का दमदार और बेबाक रिएक्शन आपको काफी पसंद आया होगा। तो ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें और अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और एक बार फिर चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम अपने से लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट वीडियोस लाते रहें। तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसी किसी जबरदस्त और दमदार वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय Bharat.